हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary medicine review में। दोस्तों, आज मैं आप सभी को vimeral लिक्विड जो आता है इसी के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ कि इसका उपयोग कब किया जाता है, कितना किया जाता है, कैसे इसे देना होता है और किन किन जानवरों में इसका उपयोग होगा, इसका दाम क्या है, मतलब पूरी की पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन बटन को दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। अब बात करें हम vimeral की, तो vimeral जो है इसको virbac इंडिया द्वारा बनाया जाता है। ये तीस एम एल, साठ एम एल, एक सौ बीस एम एल, तीन सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और एक दशमलव दो लीटर के पैक में मार्केट में मिल जाता है। और ये जो है मेरे पास ये तीस एम एल, साठ एम एल, एक सौ बीस एम एल और तीन सौ एम एल वाला जो है ये है। इसे आप गाय, भैंस, घोड़ा, ऊँट, बकरी, भेड़, मुर्गी और जो birds होते हैं पैरट, पिगन, इन सभी में भी इसका उपयोग होता है। और जो पोल्ट्री है उसमें तो बहुत ज़्यादा इसका उपयोग होता है और बहुत ही शानदार रिजल्ट इसका मिलता है। अब बात करें इसके कंटेंट की, क्या-क्या चीज़ें इसमें मिली हुई हैं, तो इसके पर एम एल में, मतलब एक एम एल में क्या-क्या चीज़ें हैं, तो एक एम एल में विटामिन ए है बारह हज़ार international unit, vitamin D three है छः हज़ार इंटरनेशनल यूनिट, विटामिन ई है अड़तालीस M G, vitamin B twelve है बीस माइक्रोग्राम, ये पर एम एल में पड़ा हुआ है। तो ये vitamin A, vitamin D three, vitamin E और विटामिन बी ट्वेल्व इसमें पड़ा हुआ है। इसको हम कैटल्स में और जो पोल्ट्री है दोनों में उपयोग करते हैं। तो सबसे पहले मैं कैटल्स मतलब जो गाय, भैंस, घोड़ा, ऊँट, बकरी, भेड़ जो है, इन सभी में कहाँ पे उपयोग किया जाता है ये बताऊंगा। उसके बाद में पोल्ट्री में आप कहाँ कहाँ पे इसका उपयोग करेंगे ये मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कैटल्स में। तो कैटल्स में ये स्ट्रेस को ख़त्म करने के लिए दिया जाता है, तनाव को कम करने के लिए इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। तनाव मतलब क्या होता है, जैसे प्राकृतिक, भौतिक और पर्यावरणीय जो परिस्थितियाँ होती हैं उसमें कोई भी परिवर्तन, जो जानवर जो है आपके गाय, भैंस, जो बकरी, भेड़ है, इनमें इनके शरीर पर जो उत्पादन पर या फिर प्रजनन पर बुरा असर डालता है उसको हम तनाव कहते हैं। तो तनाव की स्थिति में आप इसे दे सकते हैं, जैसे कहीं से आप लाए हैं जानवर को तो भी वो तनाव में रहता है, या फिर वैक्सीनेट बार बार सुई अगर लगी लगती है, इंजेक्शन लगता है तो भी आपका जानवर वो तनाव में रहता है। और अगर प्राकृतिक भौतिक परिवर्तन मतलब जो मौसम चेंज हो रहा है उससे भी जानवर तनाव में आ जाते हैं, तो इन सभी में आप इसको दे सकते हैं। तो इसमें जो विटामिन ए पड़ा हुआ है, विटामिन ए जो है ये जो शारीरिक वृद्धि होती है उसमें मदद करता है। नेत्रों में रतौंधी जो रोग होता है उससे वो नहीं होने देता है। डिम्बाशय जो होता है उसमें फॉलिकल के निर्माण में सहायता करता है, जिससे पशु गर्मी में अगर नहीं आ रहा होता है तो वहाँ पे भी ये काम करता है और इसकी कमी से पशु का जो दूध का उत्पादन होता है वो कम होता है। तो इसमें प्रॉपर मात्रा में विटामिन ए पड़ा हुआ है। इसमें विटामिन डी थ्री है। विटामिन डी थ्री आपके जानवर में जो कैल्शियम और फास्फोरस होता है, हड्डियों को मजबूत करने के लिए काफ़ी शानदार रिजल्ट देता है। ये विटामिन शारीरिक वृद्धि हेतु आवश्यक है। शरीर के वृद्धि के लिए भी विटामिन डी थ्री की आवश्यकता होती है। इसकी कमी से रिकेट्स जो होता है रोग, वो हो जाता है। विटामिन ई इसमें है। विटामिन ई जो होता है, इसकी कमी से मांसपेशियां जो होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। पशुओं में गर्मी के लक्षणों को अच्छी तरह तरह से प्रदर्शित करने के लिए भी ये विटामिन आवश्यक होता है, विटामिन ई। और गर्भ को जो गर्भाशय से जुड़ाव हेतु विटामिन ई की ही आवश्यकता होती है और खुरों की जो वृद्धि होती है उसके लिए विटामिन ई की आवश्यकता होती है। और विटामिन बी ट्वेल्व है जो खून के संचरण के लिए काफ़ी शानदार ये विटामिन बी ट्वेल्व काम करता है, खून बढ़ाने के लिए भी ये काम करता है। तो इसको आप रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए भी दे सकते हैं अपने जानवरों में। और जो दूध देने वाले जानवर हैं उनमें virbac का ही ऑस्टोवेट कैल्शियम आता है, उसके साथ में अगर आप vimeral का यूज़ करते हैं तो ये दूध बढ़ा देगा, रोगों से बचाएगा, रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। आडर थन या गादी जो लेवटी होती है उसको मजबूत करता है और सुरक्षित करता है और थनैला होने के जो चांस होते हैं उसको कम करता है। और मैं एक वीडियो बहुत ही जल्दी ऑस्टोवेट प्लस vimeral पे लाने वाला हूँ, वहाँ पे मैं आपको सारी की सारी जानकारी और डिटेल में बताऊँगा। तो कैटल्स में स्ट्रेस को कम करने के लिए इसको दे सकते हैं, रोगों से बचाने के लिए दे सकते हैं, बीमार जानवरों को जल्दी रिकवर करने के लिए दे सकते हैं, प्रजनन दर को इम्प्रूव करने के लिए दे सकते हैं, रिप्रोडक्टिव जो परफॉर्मेंस है उसको इन्हेंस करने के लिए दे सकते हैं, शरीर के प्रॉपर ग्रोथ के लिए आप इसे दे सकते हैं और वजन बढ़ाने के लिए दे सकते हैं और शरीर को जल्दी तैयार करने के लिए vimeral का उपयोग कर सकते हैं और मांसपेशियों को भी मजबूत करने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब बात करें हम पोल्ट्री में कि पोल्ट्री में कहाँ पे इसका उपयोग होता है, तो पोल्ट्री में, birds में, पैरट और पिगन, इन सभी में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसे birds में ग्रोथ के लिए आप दे सकते हैं, स्वास्थ्य को मेंटेन करने के लिए दे सकते हैं, ब्रीडिंग के लिए दे सकते हैं। ये स्ट्रेस को कम करता है, तनाव कम करता है। तनाव मौसम के बदलाव से हो या हैंडलिंग से हो, ट्रांसपोर्टेशन से हो या प्री या पोस्ट वैक्सीनेशन से हो, मतलब कि जो पोल्ट्री है उसमें और पैरट्स आदि में, तो तनाव को कम करने में बेस्ट रिजल्ट देता है। शरीर के ग्रोथ के लिए तो दे ही सकते हैं और जो एग प्रोडक्शन होता है इसको बढ़ाने के लिए भी आप इसे दे सकते हैं। शरीर को आकर्षक भी बनाता है। पोल्ट्री में इसको उपयोग करेंगे तो जो आपके birds हैं वो बीमार जल्दी नहीं पड़ेंगे और अगर बीमार हैं तो वो बहुत जल्दी से रिकवर हो जाएंगे और जो इम्यूनिटी पावर होती है वो उनकी बूस्ट कर देगा। ये काफ़ी शानदार रिजल्ट इसमें देता है। अब अगर हम बात करें इसके डोज रेट की, कि कितना कितना इसको दिया जाता है। तो जो birds होते हैं, birds में आप चिक्स में 100 birds पे पाँच एम एल पाँच से सात दिन तक दे सकते हैं। ग्रोवर्स में 100 birds पे सात एम एल पाँच से सात दिन दे सकते हैं। और जो ब्रॉयलर्स हैं या फिर लेयर्स हैं उनमें 100 birds पे दस एम एल पाँच से सात दिन तक आप इसका उपयोग करेंगे तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। कैटल्स में जो गाय, भैंस, घोड़ा और बड़े जानवर जो हैं उनमें दस एम एल पर डे के हिसाब से आप एक से दो वीक तक दे सकते हैं। और जो बछड़े, बछिया, बकरी, भेड़, सुअर हैं इनमें पाँच एम एल पर डे के हिसाब से एक से दो वीक तक आप इसको दे सकते हैं। और वैसे इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बस आप ये ध्यान रखिएगा कि इसका जो डोज़ है वो ज़्यादा न होने पाए, क्योंकि इसमें जो वाटर सोल्युबल विटामिन एक ही मिला हुआ है, विटामिन बी ट्वेल्व, और जो है वो सभी वसा में घुलनशील विटामिन है, फैट में जो सॉल्युबल विटामिन हैं वो पड़े हुए हैं। तो जो फैट में सॉल्युबल विटामिन होते हैं वो शरीर के बाहर नहीं निकल पाते, जबकि जो वाटर सॉल्युबल होते हैं वो शरीर से बाहर आ जाते हैं, जैसे यूरिन के माध्यम से या फिर जब जानवर आपका पेशाब करता है तो उसके बाहर आ जाते हैं। तो वहाँ पे आप मतलब दे सकते हो, उनका ओवरडोज वो बाहर आ जाएगा, लेकिन ये जो है इसका ओवरडोज आपको नहीं देना है, आप बचा के यूज़ करेंगे। तो इसके दाम की बात करें तो तीस एम एल वाला तिरपन रुपये है, तिरपन रुपये में मार्केट मिल जाएगा। साठ एम एल वाला एक सौ दो रुपये में मिल जाता है, एक सौ बीस एम एल वाला एक सौ नवासी रुपये में आपको मार्केट में मिल जाएगा, और तीन सौ एम एल वाला चार सौ बावन रुपये का आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो यही था वीडियो, कैसी लगी ये वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन बटन दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी। दोस्तों आप लोगों में से जिन भी लोगों ने अभी तक इस telegram channel को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके नॉलेज की बहुत सारी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। जैसे कुछ पीडीएफ हो गए, कुछ पिक्चर्स हो गए, दवाइयों की जानकारी आपको यहाँ पे मिलती रहती है। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम पे जाएंगे तो वहाँ पे आप इस जो चैनल का नाम है उसी नाम से है, Veterinary Medicine Review करके अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ये चैनल मिल जाएगा। यही देख लीजिए, यही चैनल है।